सच साहस सरोकार।
नमस्कार, prime TV में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। शुरुआत करते हैं खबरों की। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने के बाद आज दूसरी बार Ayodhya आ रहे हैं। इससे पहले वो 1 अप्रैल को मुख्यमंत्री पद की शपथ के बाद Ayodhya आ चुके हैं। इस बार मुख्यमंत्री करीब 22.5 घंटे Ayodhya में रहेंगे। सीएम का हेलीकॉप्टर रामकथा पार्क हेलीपैड पर पहुंचेगा, जिसके बाद वो हनुमानगढ़ी और रामलला का दर्शन पूजन करने और उसके बाद सीधा Ayodhya बेगमपुरा स्थित मलिन बस्ती में दलित बस्ती के आवास पर भोजन करेंगे। तो CM Yogi Adityanath एक बार फिर Ayodhya के दौरे पे हैं। Ayodhya में जिस तरह से रामलला के मंदिर का निर्माण कार्य चल रहा है उसका जायजा लेने के लिए जा रहे हैं। साथ ही कई परियोजनाओं की समीक्षा भी करेंगे। आपको बता दें कि रामलला के दर्शन और पूजन भी करेंगे, साथ ही साथ हनुमानगढ़ी में भी मत्था टेकेंगे और इसी के साथ मलिन बस्ती में दलित बसंती के आवास पर भी भोजन करेंगे। और इस खबर में हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता विभांशु जुड़ चुके हैं लखनऊ से। विभांशु, आज CM Yogi Adityanath का Ayodhya दौरा है, कितने बजे वो प्रस्थान करेंगे Ayodhya के लिए?
मुख्यमंत्री के तौर पे दूसरी बार शपथ लेने के बाद योगी आदित्यनाथ आज दूसरी बार Ayodhya जा रहे हैं। आपको बताएं कि सीएम के जो फ्लाइट है वो 11 बजे Ayodhya के अंदर में पहुंचेगा। आपको बताएं कि Ayodhya पहुंचकर वो सबसे पहले हनुमानगढ़ी का दर्शन करेंगे, उसके बाद रामलला का विराजमान के कार्यों का समीक्षा करेंगे और अस्थायी रूप से जो मंदिर है उसमें पूजा अर्चना करेंगे। वहीं आपको बता दें कि 11:55 पे मंडल स्तर एक समीक्षा बैठक की गई है, जिसमें आयुक्त सभागार में बैठक रखी गई है, जिसमें 19,000 करोड़ की परियोजनाओं के बारे में समीक्षा की जाएगी, साथ ही साथ उसकी प्रगति पे चर्चा की जाएगी।
जी
वहीं आपको बताएं कि 2:30 बजे बेगमपुरा स्थित एक मलिन बस्ती में आज योगी आदित्यनाथ भोजन करेंगे, जिससे साफ तौर पे जो समाज में एकता की मिसाल पेश करने को लेकर आज मलिन बस्ती में वो भोजन करेंगे। और वहीं आपको बताएं कि वहां मौजूद लोगों से केंद्र एवं राज्य सरकार की द्वारा चलाई जा रही योजनाओं के बारे में भी समीक्षा करेंगे। और आपको बताएं कि इस दौरान उनके साथ Ayodhya के प्रभारी एके शर्मा भी मौजूद रहेंगे और एके शर्मा की मौजूदगी में आपको बताएं कि 3 से 4 बजे तक Ayodhya में रामलला विराजमान एवं आपको बताएं कि विश्व धार्मिक जो धार्मिक स्थली बनाई जा रही है उसकी समीक्षा करेंगे।
जी
साथ ही आपको बताएं कि 2024 का जो लक्ष्य रखा गया है मंदिर को निर्माण कार्य पूरा करने को लेकर, तो उसके लिए भी दिशा निर्देश देंगे।
जी
आपको बताएं कि ठीक 5 बजे वो सर्किट हाउस पहुंचेंगे। सर्किट हाउस में जो Ayodhya के साधु संत हैं एवं जो तमाम आखड़ा है उस साधु संतों के साथ बैठकर चर्चा करेंगे। वहीं आपको बताएं कि आज रात्रि विश्राम Ayodhya के अंदर में वो सर्किट हाउस में करेंगे। वहीं आपको बताया कि 7 मई यानी कि कल योगी आदित्यनाथ Ayodhya से लखनऊ के पुलिस लाइन हेलीपैड पे पहुंचेंगे और फिर वापस लखनऊ आएंगे। जी शिखा।
जी विभांशु, Ayodhya को पर्यटन स्थल बनाने की पूरी कोशिश चल रही है ताकि देश विदेश से जितने भी पर्यटक आए उनको किसी भी असुविधा का सामना न करना पड़े और साथ ही साथ पर्यटन भी बढ़े, तो इसके लिए क्या कुछ कदम उठाए जा रहे हैं?
जी बेशक आपको बताया कि शिखा, ऐसे तमाम परियोजनाओं को वहां पे जमीन पर उतारने का काम किया जा रहा है, जिससे Ayodhya के अंदर में अगर देखें तो जो विश्व पर्यटक स्थली, धार्मिक पर्यटक स्थली बनाने की काम किया जा रहा है, तो उसी क्रम में वहां एयरपोर्ट और आसपास जो तमाम ऐसी परियोजनाएं आने वाली हैं उसकी भी समीक्षा की जाएगी। साथ ही साथ जो Ayodhya को विकासशील जिला बनाने के लिए और एक अलग पहचान देने के लिए 19,000 करोड़ की वहां पे परियोजनाओं का शुभारंभ किया गया और उसमें काम चल रहा है, उसकी समीक्षा करेंगे। साथ ही साथ आपको बताएं कि इस दौरान वो तमाम वहां के साधु संत हो या राम मंदिर ट्रस्ट के जो ट्रस्टी हैं या सदस्य हैं, उनके साथ भी उनकी राय लेंगे कि आखिर मंदिर निर्माण के काम में जो महीनों दिन से देखा जाए तो एक जो शुरुआत में तेजी थी और वो काम धीरा हुआ, उसको लेकर भी समीक्षा करेंगे कि आखिर किन वजहों से ये काम जो निर्माण कार्य है उसमें प्रगति है उसमें धीमी हुई है।
जी
वहीं आपको बताएं कि जो राम लला विराजमान के जो अस्थायी मंदिर है वहां पहुंचकर वहां के साधु संतों से भी बात करेंगे मुख्यमंत्री। और साथ ही साथ आपको बताएं कि जो 100 दिन का विकास कार्य के खाका तैयार करने को लेकर जो मंत्रियों को निर्देश दिए गए थे, साथ ही साथ हर एक मंडल के एक प्रभारी बनाए गए थे। उसी क्रम में आपको बताया कि Ayodhya का प्रभारी प्रदेश के ऊर्जा मंत्री एवं नगर विकास मंत्री AK. Sharma को दी गई है, तो उनके साथ AK. Sharma भी रहेंगे और Ayodhya के विकास एवं कायाकल्प को लेकर मुख्यमंत्री उन्हें निर्देश देंगे और उनसे रिपोर्ट कार्ड लेंगे।
जी
जी।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता विभांशु मणि त्रिपाठी जुड़े थे लखनऊ से। तो CM Yogi Adityanath Ayodhya दौरे पर रहेंगे, जहां 22 घंटे Ayodhya में रहेंगे, वहां पे परियोजनाओं की समीक्षा करेंगे, रामलला हनुमानगढ़ी के दर्शन भी करेंगे और साथ ही साथ मलिन बस्ती में भोजन भी करेंगे। देश में कोरोना संक्रमण के मरीजों का ग्राफ फिर से बढ़ता जा रहा है। स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक देश में कोविड के 3,545 नए केस मिले हैं। इसके साथ ही अब एक्टिव केसों का आंकड़ा 19,688 पर पहुंच गया है। जबकि कोरोना की वजह से हुई मौतों को लेकर WHO ने एक रिपोर्ट जारी की है। उस रिपोर्ट के मुताबिक भारत में कोरोना की वजह से 47 लाख से ज्यादा लोगों ने जान गंवाई है। वहीं भारत का जो आधिकारिक आंकड़ा है वो 5 लाख से कुछ ज्यादा का है। ऐसे में भारत सरकार ने WHO की रिपोर्ट पर भी आपत्ति जताई है।
तो लगातार कोरोना के मामले एक बार फिर से सामने आने लगे हैं, जिसके बाद WHO भी सक्रिय एक बार फिर से हो गया है और कई दिशा निर्देश दे रहा है, आंकड़े भी पेश कर रहा है। लेकिन अब जो आंकड़े सामने आए हैं उसको देखते हुए भारत सरकार ने WHO की रिपोर्ट पर सवाल खड़े कर दिए हैं। इस खबर पे हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता विभांशु जुड़ चुके हैं। विभांशु, कोरोना के मामले लगातार सामने आ रहे हैं और धीरे धीरे ये बढ़ते भी जा रहे हैं। अब 3545 नए केस मिले हैं, क्या कहेंगे?
जी शिखा, आपको बता दें कि जहां एक तरफ कोरोना अपनी जो दूसरी और तीसरी लहर में तमाम त्रासदी देने के बाद अब चौथी लहर मानी जा रही है कि इसकी शुरुआत है। वहीं जो विशेषज्ञ हैं उनका कहना है कि ये जो चौथी लहर होगी ये तीसरे से भी कमजोर होगी। वहीं आपको बताएं कि अगर देखें तो 24 घंटे के अंदर भारत के अंदर में 3000 नए केस आए हैं। वहीं अगर बात की जाए तो अगर ताजा एक्टिव केस की तो देश भर में अभी अगर देखें तो 19,000 से ऊपर मामले अभी एक्टिव हैं। वहीं अगर बात की जाए तो WHO ने एक रिपोर्ट अपनी साझा की है तमाम जो देश है उनके साथ, जिसमें भारत की तरफ से बताया यह गया था कि जो जनवरी 2021 से और दिसंबर की अगर बात की जाए तो इन 11 महीनों में भारत में बताया गया कि 5 लाख लोगों की मृत्यु हुई। वहीं WHO के जो रिपोर्ट है उसके मुकाबले अगर देखें तो 47 लाख मौतें हुई। तो कहीं ना कहीं जो भारत सरकार के हेल्थ मंत्रालय के जो जिम्मेदारान हैं उनकी तरफ से इस जो रिपोर्ट है उस पर सवाल खड़े किए गए हैं। वहीं आपको बताएं कि आपने देखा कि मौतों का आंकड़ा किस हद तक था और भारत सरकार की तरफ से इसे 5 लाख बताया गया था।
जी
वहीं WHO जो कि वर्ल्ड पूरे अगर विश्व स्वास्थ्य संगठन जो है वो तमाम नियमों के बाद तमाम तरीकों से वो सर्वे कराता है, तमाम रिपोर्ट्स के आधार पर रिपोर्ट बनाता है, उसकी रिपोर्ट को भारत सरकार ने सवाल खड़ा किया है।
जी
तो देखना ये होगा कि जो WHO की रिपोर्ट आई है जिसमें 47 लाख लोगों की मौत बताई जा रही है, जो कि अगर देखें तो विश्व भर में अगर देखें तो भारत में जितनी मौतें हुई हैं उतनी एक तिहाई भारत के अंदर में हुई है। तो कहीं ना कहीं अगर देखें तो भारत के स्वास्थ्य मंत्री और WHO के जो रिपोर्ट है उन दोनों के जो सवाल खड़े किए हैं, तो इसे सामने आकर अब WHO को इस पे जवाब देना चाहिए भारत सरकार को, जिससे ये साफ हो सके कि भारत में मृत्यु दर कहाँ तक रहा है। वहीं अगर बात की जाए तो अगर राजधानी लखनऊ की तो कोरोना अपने प्रकोप धीरे धीरे फैलता जा रहा है और एक बार फिर दिल्ली एपिसेंटर बन रहा है।
जी
तो कहीं ना कहीं देखें तो दिल्ली के अंदर में बाहर से लोग आते हैं, दूर दराज से लोग आते हैं, प्रदेश भर के लोग वहां आते हैं और अपने गंतव्य के लिए निकलते हैं।
जी
तो कहीं ना कहीं देखें तो दिल्ली में बेहद सतर्क रहने की जरूरत है। वहीं अगर राजधानी लखनऊ की भी बात की जाए,
जी विभांशु, अगर बात करी जाए यात्राओं की तो यात्राओं से ही कोविड का प्रसार हो रहा है, तो क्या एक बार फिर से इंटरनेशनल फ्लाइट्स पे रोक लगाई जानी चाहिए ताकि कोरोना के प्रसार को रोका जा सके? क्योंकि जिस तरह से दिल्ली में सबसे ज्यादा मामले हैं और दिल्ली से ही बाकी जगह पे फैल रहे हैं, तो क्या ये संभव होगा एक बार फिर से फ्लाइट्स पे रोक लगेगी?
जी, अगर डॉक्टरों के मुताबिक देखें तो जिन्हें दो डोज लग गया है उनके अंदर एंटीबॉडी जो है वो बन चुकी है और उन्हें अगर देखें तो जो अगला जो चौथा वेव होगा उससे कहीं ना कहीं वो उनकी तरफ से कहना है कि उससे वो बच सकेंगे और जो दो डोज लगवा चुके हैं उनके लिए ये अगर देखें तो ये कोरोना उन्हें छू नहीं सकेगा, उन्हें बहुत ही माइनर इफेक्ट करेगा। वहीं अगर बात की जाए तो दिल्ली के अंदर में तमाम जगहों से लोग आते हैं, तो अगर देखें यात्राओं की तो यात्राओं पे कहीं ना कहीं जो कोविड प्रोटोकॉल है उसको पालन करते हुए रेलवे और तमाम मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट है उनके अंदर में जो कोविड गाइडलाइन है उसको बहुत ही कड़ाई के साथ पालन करने का निर्देश देना चाहिए और प्रशासन को इस पर निगरानी रखनी चाहिए। वहीं अगर देखें तो अगर पहला, दूसरा, तीसरे वेव को तो इतने केसों के आधार पर अगर देखें तो प्रतिबंध लगाने की जरूरत नहीं है। जिन देशों में जो कोविड पेशेंट ज्यादा आ रहे हैं वहां की फ्लाइटों को निगरानी के साथ एवं सतर्कता के साथ वहां के यात्रियों के साथ जो कोविड गाइडलाइन है उनको पालन करवाने के लिए साथ ही साथ उन्हें अपने क्वारंटीन करने के निर्देश दिए जाने चाहिए। जी शिखा।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता विभांशु मणि त्रिपाठी जुड़े थे। तो जिस तरह से WHO ने एक रिपोर्ट साझा करी है, मौतों के आंकड़े साझा करे हैं, उसको लेके अब भारत सरकार ने सवाल खड़ा कर दिया है कि जिस तरह से WHO की रिपोर्ट में ये बताया गया है कि 47 लाख से ज्यादा लोगों की जान गई है, वहीं भारत जो कि आधिकारिक आंकड़ा है वो 5 लाख से कुछ ज्यादा का है और ऐसे में भारत सरकार ने WHO की रिपोर्ट पर आपत्ति दर्ज करवाई है। और इस खबर पे अब हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता प्रवीण जुड़ चुके हैं गाजियाबाद से। प्रवीण, गाजियाबाद में लगातार कोरोना के मामले बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। कल की बात करी जाए तो 111 मामले सामने आए थे, हालांकि आज कुछ राहत है, कोरोना के मामलों में 100 से कम मामले दर्ज किए गए हैं, लेकिन लगातार कोरोना के मामले सामने आ रहे हैं, क्या वजह नजर आ रही है?
जी बिल्कुल, देखिए आपको बता दूं जिस तरह से कल जो 24 घंटे का आंकड़ा सामने निकल कर आया था, 111 मरीज सामने आए थे, तो कहीं ना कहीं आज जो है 24 घंटे का जो आज का आंकड़ा निकल कर आया वो 65 है। तो कहीं ना कहीं कुछ कमियां हो रही हैं, केसों में कमी भी हो रही है, साथ के साथ कुछ बढ़ भी रहे हैं, किसी दिन ज्यादा आ रहे हैं तो किसी दिन कम आ रहे हैं। इसका मुख्य कारण खासतौर पर यही है कि दिल्ली से सटा हुआ गाजियाबाद नोएडा है, तो कहीं ना कहीं जो दिल्ली में इंटरनेशनल फ्लाइट, जिस तरह से हमारे सहयोगी हमारे जो विभांशु जी बता रहे थे जिस तरह से कि जो इंटरनेशनल फ्लाइटें जो हैं खासतौर पे जो बाहर से लोग आ रहे हैं यहाँ पर जो घूमने के लिए आते हैं खासतौर पे दिल्ली में, तो कहीं ना कहीं उसको लेकर भी खास चिंता जताई जा रही है, क्योंकि पहले भी जो थी इंटरनेशनल फ्लाइटें चालू कर रखी थी, वो उसी के कारण ये जो कोरोना बम जो फूटा था पिछली बार भी, तो वो भी यही एक कारण था। तो बात की जाए अगर हम गाजियाबाद की बात करते हैं तो गाजियाबाद में अभी इस समय पर 375 एक्टिव केस हैं, तो वहीं अगर बात की जाए तो 318 ऐसे केस हैं जो कि सामने देखने को मिल रहे हैं। तो गाजियाबाद एनसीआर ये बहुत बड़ी बात है क्योंकि दिल्ली से सटा हुआ लोग यहाँ से आना आवागमन इनका जारी रहता है खासतौर पे, और लोग यहाँ पर पर्यटक जो है यहाँ घूमने भी आते हैं, तो उसको लेकर खासतौर पे चिंता जताई जा रही है।
जी
जी
जी प्रवीण, कोरोना के मामले तो लगातार बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन एक्टिव केसेस की बात करें, रिकवरी केसेस की बात करें तो किसमें राहत है? क्या एक्टिव केसेस ज्यादा हैं या फिर रिकवरी भी और तेजी से हो रही है?
देखिए, बिल्कुल हाँ, अगर बात करें केसेस की तो केसेस बढ़ भी रहे हैं साथ के साथ, लेकिन रिकवरी रेट जो है वो खास तौर पे अच्छा चल रहा है, लोग ठीक भी हो रहे हैं, क्योंकि वो पहला जिस तरह से जो संक्रमण था, जो लक्षण थे वो थोड़े कम है लोगों के अंदर, क्योंकि बताए जिस तरह से पहले लोगों को नहीं पता था, लेकिन अब हर चीज का पता हो गया है कि हम जिस तरह से अगर खान पान पे अपना ध्यान दें खासतौर पे, तो हमारी जो इम्यूनिटी पावर है खासतौर पे वो बढ़ेगी और उससे हम लड़ाई लड़ सकते हैं कोरोना से। खासतौर पे अगर हम जंक फूड की बात करें तो वो उस पर अवॉइड भी करना पड़ेगा, उसके बाद ही हम लोग अच्छी चीजें हैं जैसे कि हरी भरी सब्जियां खाएं या जूस पिए, इससे भी हमारी इम्यूनिटी पावर बढ़ेगी और खासतौर पर हम उससे लड़ भी सकते हैं और जल्दी ठीक भी हो रहे हैं लोग। जी
जी बिल्कुल, अगर मौत के आंकड़ों की बात करी जाए तो 24 घंटे में गाजियाबाद से कितने मौत के मामले सामने आए हैं प्रवीण?
देखिए, अगर मौत की बात की जाए तो गाजियाबाद में अभी बहुत ही कम मतलब मौतें हो रही है, खासतौर पे अगर देखी जाए तो ना के बराबर है, क्योंकि लोग जो एक्टिव केसेस जो सामने निकल के आ रहे हैं तो वो लोग घर पे परामर्श भी दे रहे हैं, अपना घर पे इलाज भी कर रहे हैं, क्योंकि सीएमओ ने खासतौर पे बता दिया है कि अगर कोई ऐसी लहर
अगर व्यवस्था की बात की जाए तो कई ऐसे अस्पताल हैं जहाँ पर बेड की व्यवस्था है, ऑक्सीजन की व्यवस्था है, तो ऐसी व्यवस्थाएं की हुई है, लेकिन ऐसे केस सामने अभी इतना हाई नहीं दिख रहे हैं।
व्यवस्था की बात की जाए तो कई ऐसे।
तो खासतौर पे लोगों को घर पर ही रहने का सलाह दी जा रही है, घर पे ही अपने स्वास्थ्य को देखें और अपने देख रेख करें।
जी, अस्पतालों की बात करी जाए तो जिस तरह से एक बार फिर से मामले बढ़ने शुरू हो गए हैं तो स्वास्थ्य व्यवस्था के क्या हाल नजर आ रहे हैं?
देखिए, मैंने यही बताया आपको कि जो स्वास्थ्य विभाग ने खासतौर पे हम लोगों से मीटिंग करके बात भी की थी और पूरा मीडिया वहाँ बैठे थे, सब सारे जितने पत्रकार हैं, उन्होंने खासतौर पे इन चीजों को लेकर बात की थी कि अगर भविष्य में अगर केसेस बढ़ते हैं, कहीं ना कहीं ज्यादा बढ़ते हैं और लोग इससे त्राहिमाम करते हैं और लोग ठीक नहीं हो रहे हैं या ज्यादा संक्रमित अगर उनके अंदर मामले निकल के आते हैं, तो कहीं ना कहीं बेड के इंतजाम भी किए गए हैं।
जी
खासतौर पे कुछ ऐसे अस्पताल हैं जो प्राइवेट अस्पताल हैं, उनमें कई बेडों का इस्तेमाल किए जा रहे हैं खासतौर पे। और ऑक्सीजन की पिछली बार जो ऑक्सीजन से लोगों की मृत्यु हुई थी तो ऑक्सीजन को भी खासतौर पे ध्यान में रखा गया है इस बार।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ गाजियाबाद से संवाददाता प्रवीण जुड़े थे। तो सीधे तौर पे प्रशासन अपनी पूरी तैयारी कर रहा है, शासन प्रशासन कोरोना से लड़ने के लिए पूरा तैयार है। लोगों को जागरूक भी किया जा रहा है, स्वास्थ्य व्यवस्था को बेहतर किया जा रहा है, लोगों को जागरूक भी किया जा रहा है, मास्क का प्रयोग करने के लिए लोगों को प्रेरित भी किया जा रहा है। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।